नमस्कार आएब देखते हैं अगले वीक में किस तरह से हो सकता है निफ्टी और बैंक निफ्टी में कारोबार और वो कौनसे दो स्टॉक्स है जिसमें हमको एक अच्छा एक्षन उपर की दरब देखने को मिल सकता है तो इस वीक की एक अच्छी क्लोजिंग मिली है निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों की हाला कि शुरुवात थोड़ी सी फ्लैटिश टूब स्लाइटली पॉजिटिव नोट पे हुई थी लेकिन पूरे अपते अगर हम देखे तो एक कंसॉलिडेशन मार्केट में देखना ह जो क्लोज है कि 1% का उसमें एक विक आन विक पड़ात हमने देखिए और बैंक निफ्टी में भी हमने 2600 के आसपास का क्लोज देखा है जो कि 1% का अच्छा उच्छा उसमें हमने देखा है वीक आन वीक तो ब्राडली एक अंडर्टोन तो अभी भी दोनों इंडेक्स में पॉजिटिव बना हुआ है क्योंकि आवरेज इसके सेटप दोनों इंडेक्स के अच्छे पॉजिटिवली प्लेस्ट है और बाकी भी कई सारे जो मोमेंटम इंडिकेटर से वह अभी इंटेक्ट दिखा रहे है स्ट्रेंद को स्ट्रेंड के तो ब्राडली निफ्टी के अगर निफ्टी निकलने में कामियाँ होता है तो हम एक फ्रेश अपमों इंडेक्स में आते वह देख सकते हैं वही अंद लोवर साइट 10100 के निजे निफ्टी में एक वीकनेस थोड़ा गहरा सकता है तो यह एक दो लेवल से निफ्टी के जो ट्रेडर्स को थोड़ा ध्य अच्छा कासा एक रेजिस्टांस बन रहा है वह एक 22,000 के आसपास है और दूसरा 22,400 के असपास है तो जैसे हमने देखा कि इस वीक में 22,400 को टेस्ट भी किया था बैंक निफ्टी ने लेकिन वहां पर सस्टेन नहीं हो पाया एक अच्छा सिल आफ वहां से आ गया तो इस बार अगर 22,400 के आगे बैंक निफ्टी निकलने में कामियाब होता है तो फिर हमको एक अच्छी डिसासिव तेजी एक डिरेक्शनल मुव हमको इंडेक्स में देखने को मिल सकते है तो ये कुछ लेवल से निफ्टी और बैंक निफ्टी के जिन पर ट्रेडर्स को खास करके नेक्स्ट वीक में ध्यान रखना चाहिए अब जहां तक स्टॉक्स का सवाल है तो दो स्टॉक है हमको अच्छे लग रहे हैं जो टेक्निकल सेटप उनके बहुत पॉजिटिव बने हुए तो एक स्टॉक का नाम है सीमेंस सीमेंस का आज का जो फ्रैडे का क्लोज आया है वह 1116 के असपास और उसका और अगर हम ब्रॉडर चार्ट स्टॉक्चर देखें बिल अच्छा कासा ब्रेक आउट उस ट्रेंड लाइन में हमको देखने को मिला है तो लगता है कि सीमेंस में अच्छी तेजी बन सकती है अलाकि करीदारी की सला थोड़े डिप में होगी क्योंकि मार्केट में फ्लक्टॉएशन बहुत है अगर आपको 1190 से लेके 1100 के रेंज मे उसका स्टॉपलस जो बनेगा ब्रॉडली वो 1060 के असपास का बनेगा और उपर में सीमेंस के जो टार्गेट बन रहे हो 1210 के असपास के आर है तो एक अच्छा ट्रेडेबल सेट अप लग रहा है सीमेंस में थोड़ा एक 6-8 दिन का अगर व्यू ले आगले वही ऑन दाउ पॉड़ा उसका 1060 अब तक होल्ड कर रहे तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है उसमें बरकरार रही तो सीमेंस हमारा एक पिक है और सेकंड पिक हमारा वह है आरबील बैंक आरबील बैंक का आज का जो अराउंड नाइंटी वन के आसपास का है और हमने देखा है कि लास्ट के कुछ दिनों में अच्छी कासी तेजी हमने अरबील बैंक के स्टॉक में देखी और उसके बाद एक हलका सा उसमें प्रॉफिट बुकिंग में हमने देखा है लेकिन दुबारा इस यह स्टॉक जिस तरह से 190 के उपर निकलने की कोशिश कर रहा है तो देखके पर चलने का काफी दमखम बागी है तो उसके अवरेज भी पॉजिटिवली प्लेस्ट है तो काफी सारे इंडिकेटर्स उसमें पॉजिटिवली प्लेस्ट है और एक अच्छा मोमेंटम ब्रॉडर वीकली चार्ट पे उसमें देखने को मिला है तो आरबील बैंक हमको लगत आरबील बैंक के जो टार्गेट बंद रहे हो थोड़े अग्रेसिव टार्गेट्स के मैं बात करूंगा क्योंकि उपर में इसके जो पोटेंशल लग रहे हो फ्राबेबल वो दोसो वीस तक के पोटेंशल लग रहे तो ये अच्छा स्टॉक हो सकता है अगले कुछ दिनों का मां सेटप हमको लग रहे टेकनिकली और ये दो स्टॉक से जो हमको अच्छे लग रहे एक है सीमेंस और दुसरा अरबिल बैंक